देखिए, सही बात, आज बड़ी अच्छी बहस हुई, किसी को हल्ला नहीं मचाना पड़ा, किसी को अपनी बात थोपनी नहीं पड़ी।
जी।
और सबसे ज्यादा मुझे प्रसन्नता हुई, दोनों विपक्षी दलों के जो प्रतिनिधि थे उन्होंने पार्टी को किनारे करके बात रखी। और ये समय पार्टियों का है भी नहीं, चुनाव तो बहुत दूर है और होगा नहीं होगा कौन जाने क्या स्थिति बनेगी।
बिल्कुल।
सबसे पहले तो देश बचे, गांव बचे, उसके बाद पार्टियां हैं, फिर दफ्तर है। अभी तो नेता ही डर के मारे कहीं नहीं निकल रहे, बैठ रहे, तो फिर पार्टी क्या करेगी।
बिल्कुल।
लेकिन कुछ चीजें सामने आई हैं और अगर प्रधान जो सबसे छोटी इकाई है हमारे लोकतंत्र की, वो अपनी सीमाएं जानता है, वो पटवारी और लेखपाल के चक्रव्यूह को भी जानता है, वो एसडीएम साहब की चीजों को भी जानता है। एक मंत्री थे पुराना एक्स मिनिस्टर, बड़े एक्स मिनिस्टर उत्तर प्रदेश के, ताकतवर, दस बड़े विभागों के मंत्री रहे, उनके भाई को जेल भेज दिया कलेक्टर ने, मैं जिले का नाम नहीं लूंगा। वो मेरे पास आए, बोले भाई साहब ये तो गलत भेज दिया, कागज पत्र दिखाए, मुझे भी प्रथम दृष्टया लगा कि हाँ ये गलत है। मैंने उनसे कहा जिलाधिकारी से, मेरे भाई इसकी जांच करा लो, ये जेल भेजना ही अभिष्ट है, यही गांठ बांध के आए हो तो फिर जेल ही भेज दो। खैर फिर जांच हुई, वो छूट गए, लेकिन ताकत तो है प्रशासन में।
बिल्कुल।
प्रशासन चाह ले तो विधायक को प्रधान बना दे पांच मिनट में। क्या ऐसे दृश्य उत्तर प्रदेश ने देखे नहीं? देखे ना, जिनसे गठबंधन रहा सुनील साजन की पार्टी का लोकसभा चुनाव में, उनकी सरकार में क्या स्थिति हुई थी इसी लखनऊ में? क्या सांसद क्या विधायक दे लट्ठम लट्ठ। तो अगर प्रधान इस परिस्थिति में भी इतना बोल रहे हैं तो उनकी बात को ज्यादा गंभीरता से लेना चाहिए। उनसे प्रामाणिक जानकारी देने वाला कोई नहीं, ना मैं दे सकता हूं, ना अमितपुरी भाई दे सकते हैं, ना कोई नहीं दे सकता, बड़े से बड़ा नेता।
जी।
उसकी बात पर भरोसा करें, वो हमारे इस सशक्त लोकतंत्र की पहली सीढ़ी है, पहला पायदान। और अब लड़ाई नोएडा में नहीं लड़ी जानी आपको, जलवायु विहार में, वो फेस बीत गया। हजरतगंज में भी नहीं हो रही लड़ाई, गोमती नगर में भी नहीं हो रही लड़ाई, जा कोठियों में लोग रह रहे हैं मस्त। अब लड़ाई हो रही है गंज डुंडवारा में, अब लड़ाई हो रही है करवी में, अब लड़ाई हो रही है बड़े गांव में, अब लड़ाई हो रही है मोहम्मदाबाद में।
और वहाँ अगर ऐसी चूकें होंगी तो लम्हों ने खता की है, सदियों ने सजा पाई।
जी।
इससे ज़रूर बचिए। मैं निवेदन करूँगा और गाँव के लोगों से कहूँगा, अपना प्यार दुलार व्यवस्थाओं के ज़रिए अपनाइए, दिखाइए। अगर कोई आपका प्रियजन पॉजिटिव हो जाए तो उसके साथ शारीरिक संपर्क में मत आइए। मैं चार स्थानों को कल देख चुका, दस दस लोग परिवार के सारे एक साथ संक्रमित। क्यों? बोले सत्यनारायण की कथा कराई थी। मत कराइए कथा, मन में ध्यान कर लीजिए परमात्मा का।
बिल्कुल।
और दूसरा मैं कहूँगा, प्रधानों को कंटिजेंसी के आधार पर जो राशि उपयोग करने की क्षम वो है, सीमा है, मैं ये भी निवेदन करूँगा वो भी बढ़ाई जानी चाहिए कोरोना काल में। प्रधान भरोसे का व्यक्ति है, उस पर विश्वास किया जाना चाहिए और ये राशि कम से कम बीस पच्चीस हजार रुपया होनी चाहिए। बीस पच्चीस हजार रुपए तक की व्यवस्था कर पाए, जनरेटर मंगाना है जनरेटर मंगा पाए, डीजल मंगाना है डीजल मंगा पाए, कुछ खाना मंगाना है, जो भी करना है कर पाए। उसके बाद में कागज जमा करें, भाग कहां जाएगा? भाग के जाएगा तो जेल डाल देंगे आप। लेकिन पांच हजार रुपए की राशि बढ़नी चाहिए। प्रधानों के लिए ये राशि ठीक नहीं। और ठीक कहा था किसी प्रधान ने कि जो प्रधान संपन्न है निजी तौर पर वो तो अच्छा कर सकता है फिर, लेकिन जो निजी तौर पर मजबूत नहीं है, लोकप्रिय है इसलिए जीता, उसके लिए मुश्किल है फिर। और फिर सरकार को रिक्विजिशन भेजे कलेक्टर साहब को, फिर फाइल चलेगी, फिर फाइल आएगी। नहीं, अगर अभी सैनिटाइजेशन होना है तो उसके पास उतना पैसा हो कि दस हजार रुपए दे और सैनिटाइजेशन करा ले। इसलिए मैं ये निवेदन करूंगा भारतीय जनता पार्टी से भी कि सरकार के समक्ष ये मुद्दा रखा जाए और जो भी लोग सरकार में अगर मुझे सुन रहे हो तो उनसे भी मेरा आग्रह होगा, ये समय नुक्ताचीनी का नहीं, अफसरशाही का नहीं, फाइलों के मकड़ जाल का नहीं। नियम टूटते हैं, टूटने दीजिए, बदलने चाहिए हो तो बदल दीजिए, शिथिल करना हो शिथिल कीजिए, अब प्रधान को मजबूत कीजिए, तब गांव मजबूत होगा।
जी।
धन्यवाद।